5 अगस्त को है sawan ka teesra somvar और तीसरे सोमवार को भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना बहुत शुभ मानी गई है, क्योंकि तीसरा सोमवार जो है वो है आपके शुक्ल पक्ष का, और शुक्ल पक्ष के सोमवार के जो दिन अब चलेंगे, जितने भी शुक्ल पक्ष के दिन चलेंगे वो भोलेनाथ की पूजा के लिए बहुत ही चमत्कारी होंगे, हमारे उन बच्चों के लिए जिन बच्चों का विवाह योग नहीं बन पाया है। एक बात आप बहुत ध्यान से सुन लीजिए मेरी, कि जिन बच्चों के अभी विवाह योग बने हुए हैं जन्म कुंडली में, देखिए मेरे पास सब बच्चों की जन्म कुंडली नहीं है, इसलिए मैं नहीं जानती कि इन बच्चों के जन्म कुंडली में अभी फ़िलहाल विवाह योग बने हुए उनका वक्त चल रहा है कि उनके विवाह योग तुरंत बन जाएंगे अगर एक छोटा सा भी उपाय करेंगे तो। उन बच्चों को तो होने वाला है लाभ इन उपायों से सावन के महीने में। अब जिन बच्चों के जन्म कुंडली में अभी विवाह योग नहीं बन रहे हैं, नहीं चल रहे हैं, उनका विवाह का समय नहीं आया है, उन्हें भी इस उपाय को जरूर करना चाहिए। उनका समय आएगा, बहुत नज़दीक आएगा और थोड़ा देर सवेर आगे पीछे करके उनका भी विवाह बहुत जल्द हो जाएगा, क्योंकि भोलेनाथ माँ पार्वती की पूजा से आपके नौ के नौ ग्रह जो होते हैं जन्म कुंडली में, वो सारे के सारे एक्टिव हो जाते हैं, स्ट्रोंग हो जाते हैं। कल 5 अगस्त के दिन एक छोटा सा काम करिएगा, माता पिता करें चाहे बच्चे करें। पहली बात तो हमारे इस उपाय के साथ शर्त ये जुड़ी हुई है कि आपको इस उपाय को करने के लिए मंदिर में जाना होगा, नंबर 1। नंबर 2, आपको नंगे पांव जाना होगा, नंगे पैर जाइएगा। जब देखिए कई बार हमारी जीवन की बहुत सारी मुश्किलें होती हैं, बहुत सारे संकट होते हैं, बहुत सारी इतनी समस्याएं विकट हो जाती हैं कि हमें कुछ सूझता नहीं है, तो ऐसे में फिर आपको थोड़ा मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ती है। आसान चीज़ों के लिए थोड़ी मेहनत और ज़्यादा मुश्किल चीज़ों के लिए ज़्यादा मेहनत, ये तो आप भी जानते हैं। तो कल नंगे पांव जाइएगा मंदिर, और हमारी जो माताएं हैं अगर बच्चों के लिए करती हैं वो धीरे धीरे ही जाएं, लेकिन नंगे पांव जाएं। आप देखिएगा चमत्कार, एक बार भोलेनाथ के दर पर जाके देखिए नंगे पांव, एक लोटा जल ले जाइए। और इसके साथ जो सामग्री चाहिए वो भी आपको बता रही हूँ कि क्या-क्या सामग्री आपको साथ में लेके जाना है और उपाय किस प्रकार से करके आना है, उसको भी आप ध्यान से सुन लीजिए, अन्यथा फिर उपाय में कहीं थोड़ा बहुत आगे पीछे रह जाता है तो आपके मनोकामना पूर्ति में भी समय लग जाता है। हालांकि मैं ये नहीं कहती कि आप जो भी उपाय करते हो ईश्वर को स्वीकार नहीं होता, बिल्कुल स्वीकार होता है आपका, आप जैसे भी करते हैं वही स्वीकार होता है। और भोलेनाथ तो ऐसे हैं कि अगर आप कुछ भी ना करें और मन से सोच रहे कि हमने आपको जल चढ़ाया, हमने आपको ये ये वस्तुएं चढ़ाई और आप हमारी मनोकामना पूरी करो, तो वो तो तब भी मनोकामना आपकी पूरी करते हैं और आपकी सब चढ़ाई हुई वस्तुएं मन से ही स्वीकार कर लेते हैं।
एक चम्मच शहद चाहिए हमको इस एक लोटा जल के साथ। जो लोटा जल आप लेके जा रहे हैं इसके साथ एक चम्मच शहद चाहिए। अब आप कहोगे कि शहद हम भोलेनाथ को हमेशा चढ़ाते हैं, लेकिन आज जो तरीका बता रही हूँ शहद चढ़ाने का, वैसे चढ़ाना आप देखना आपकी मनोकामना तुरंत पूर्ण होगी, शीघ्र आपको इसका असर दिखाई देगा। एक चम्मच शहद अलग से हमें इस लोटा जल में नहीं डालना है और अलग से हमें थोड़ा सा किसी बर्तन में, कटोरी में एक चम्मच शहद चाहिए। और इसके साथ जैसे कि आपको ये तो पता है कि दीपक चाहिए आपको, आप दीपक अपने मनपसंद का ले सकते हैं। आ, अगर दीपक आप मिट्टी का लेके जाते हैं तो आपकी इच्छा, अगर आप दीपक आटे का बना के लेके जाते हैं तो आपकी इच्छा। वैसे एक बात बता दूं, मंदिर में भी वहाँ दीपक रखे हुए होते हैं, उनमें भी आप प्रज्वलित कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने घर से लोटा जल लेके जाते हैं, आपके खुद के घर का पानी, और अगर आप अपने घर से ही दीपक लेके जाते हैं आटे का बना के, तो उसकी तो बात ही न्यारी है। आपकी भावनाएं इस चीज़ से जुड़ी हुई होती हैं। आप जिन भावनाओं, जिन इच्छाओं के साथ इस चीज़ को लेके जाते हैं, वो इच्छाएं आपकी ईश्वर तक अपने आप पहुंच जाती हैं। यहाँ हमें चाहिए एक चीज़ जो अलग से चाहिए हमें इस तीसरे सोमवार को, वो है इत्र। अगर पीले चंदन का इत्र आपको मिल जाए तब तो है सोने में सुहागा, अन्यथा आप कोई अन्य खुशबू का सुगंधित इत्र भी ले सकते हैं, फूलों का ले सकते हैं, किसी भी प्रकार के फूलों का ले लीजिए, आप सुगंधित इत्र साथ में ले लीजिए। अब ये सारी चीज़ें लेकर आप भोलेनाथ के मंदिर जाएं और भोलेनाथ के मंदिर अगर आप सुबह इस उपाय को कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा शाम को भी करेंगे तो चमत्कार हो जाएगा बच्चों के जीवन में, क्योंकि शाम के उपाय जो होते हैं वो बेहद चमत्कारी होते हैं। हमेशा जैसे जैसे कि आप जानते हैं, शिवरात्रि आती है, महाशिवरात्रि आती है, नवरात्रि होती है, तो रात्रि के समय यानी कि संध्या काल में किए गए, प्रदोष काल में किए गए उपाय बहुत ही चमत्कारी होते हैं। आप सुबह कर लें तो अच्छी बात, नहीं तो अन्यथा आप शाम को कर लें इसको। अब भोलेनाथ के मंदिर में जाके सबसे पहले आप उनको दीपक प्रज्वलित करें, पंचदेवों को याद करें, यानी कि माँ पार्वती, कार्तिकेय भगवान, सबसे पहले गणपति भगवान और भोलेनाथ और नंदी जी, सभी को याद करते हुए नमस्कार करें और अपनी उपाय की सफलता की कामना की प्रार्थना करें। और करने के बाद से सबसे पहले आप जो लोटा जल है आपके पास, इस लोटा जल में थोड़ा सा अगर पीला चंदन वहाँ मंदिर में भी होता है तो पीला चंदन थोड़ा सा इसमें डाल लें। हल्दी भोलेनाथ को चढ़ती नहीं है, इसलिए विवाह के लिए गुरु को स्ट्रॉन्ग करने के लिए पीली चीज़ों का प्रयोग किया जाता है। तो आप पीला चंदन वहाँ मंदिर से ही ले लें और थोड़ा सा इसमें डाल लीजिए। डालने के बाद आप सबसे पहले भोलेनाथ को जल अभिषेक करिए। जल अभिषेक करने के बाद शिवलिंग पर, उसके बाद से अब जो एक चम्मच आपके पास शहद है इसको धार के रूप में अर्पित करें। आपको जल में नहीं मिलाना शहद, धार के रूप में आप अर्पित करें भोलेनाथ के शिवलिंग पर। धार के रूप में उसको अर्पित करने के बाद पतली सी धार होगी, अर्पित कर दीजिए। उसके बाद ऊपर से जल से स्नान करवा दीजिए भोलेनाथ को। अब ये जो आपके पास थोड़ा सा इत्र है आपके पास, अब इस इत्र की एक बूंद इस जल में डाल लीजिए। यहाँ अलग से इत्र भी आप अर्पित कर सकते हैं, कॉटन में थोड़ा सा लगा के भी, लेकिन चूंकि हमें सभी जितने भी देव हैं, गणपति भगवान, कार्तिकेय भगवान, माँ पार्वती, सभी को इत्र अर्पित करना है, इसलिए इस जल में मिलाएं और जल की धार शिवलिंग पर अर्पित करें। और सभी गणपति भगवान की जगह है जहाँ पर शिवलिंग पर कार्तिकेय भगवान की है, माँ माता अशोक सुंदरी की है, शिवलिंग है, भोलेनाथ हैं, सबको एक साथ सुगंधित जल अर्पित करिए। और अर्पित करने के बाद जल और उनके सामने बैठकर पंचाक्षर मंत्र का जप करें, नमः शिवाय नमः शिवाय ओम नमः शिवाय का जितना आपका मन करे उतना करने के बाद घर आ जाएं। और घर आने के बाद अब यहाँ मैं बच्चों को कहूँगी कि ज़रूर रामचरितमानस में जो आपके पास शिव पार्वती विवाह का प्रसंग है उसमें उसको पठन ज़रूर कर दें। एक बार भोलेनाथ की पूजा करके आके उसका पठन ज़रूर करें। और अगर आप हर सोमवार करते रहते, सावन के करते रहें, तो आपको तुरंत फलों की प्राप्ति होती है, आपके कुछ दिन भी नहीं लगते हैं मनोकामना पूर्ण होने में। तो आप शिव पार्वती विवाह प्रसंग को रामचरितमानस में आके पठन कर लें। माँ हो और उनको पढ़ना आता हो तो ज़रूर पठन करें, और अगर नहीं पढ़ना आता तो किसी से पढ़वा के वो सुन सकती हैं। आपने अब तक कभी भी सावन में नहीं किया होगा, अब की बार करके देखिए, शिव पार्वती विवाह प्रसंग को पढ़ के देखिए रामचरितमानस से, आप देखेंगे चमत्कार हो जाएगा, तुरंत विवाह योग बढ़ेगा, आपको इंतजार ही नहीं करना पड़ेगा, शीघ्र बच्चों का विवाह होगा। कमेंट बॉक्स में ओम गौरी शंकराय नमः जरूर लिखना, मनोकामना पूरी होगी। Thanks for watching.